वेलकम स्टूडेंट्स, आज हम क्लास टेन के एक्सरसाइज 5.3 के शॉर्ट क्वेश्चंस को बनाने वाले हैं। आप वीडियो को शुरू से आखिर तक पूरा देखें और इन सभी क्वेश्चंस को और इनके सॉल्यूशन को समझने की कोशिश करेंगे। पेज नंबर इंग्लिश बुक में 99 में है, ओके। तो स्टार्ट करेंगे सबसे पहले M.C.Q यानी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन से। अ, पहला क्वेश्चन है the fourth proportional of three four and six is, यानी तीन नंबर है, तीन है, चार है और छः है, और इनका हमें फोर्थ प्रोपोर्शनल या चतुर्थ समानुपाती मालूम करना है। तो जैसा कि ये M.C.Q है इसलिए हम जस्ट रफ में बनाएंगे, ठीक है, और डायरेक्ट जो करेक्ट आंसर है उस पर हम इसको टिक करेंगे। और इसके आंसर को आप यूं ही ओरली या ज़बानी बना सकते हैं। अ, ये तीन नंबर है, फोर्थ प्रोपोर्शनल को हम लोग, हम लोग एक्स मान लेते हैं, है ना। जब हम लोग उसको एक्स मान लेंगे तो क्या होता है, हमें पता है कि पहला नंबर और चौथा नंबर जो है फोर्थ नंबर, उन दोनों को इंटू करके जितना होगा सेकेंड नंबर और थर्ड नंबर को इंटू करके भी उतना ही होगा। तो यहाँ देखिए सेकेंड नंबर फोर है और थर्ड नंबर सिक्स है, तो चार और छः इन दोनों को इंटू करके कितना हो रहा है, चार छक चौबीस हो रहा है, ठीक है। और ये चौबीस हो रहा है तो ठीक पहला नंबर और चौथा नंबर जो होगा फोर्थ प्रोपोर्शनल उसको भी इंटू करके चौबीस होगा। अब पहला नंबर कितना है, थ्री है, तो चौथा नंबर कितना होना चाहिए कि इंटू करने से वो चौबीस होगा। तो तीन है तो तीन से कितना को इंटू करने से चौबीस होगा, तो तीन अट्ठे चौबीस होता है, आठ होता है, है ना। तो यहाँ से इसका जो आंसर होगा वो कितना होगा, एट होगा। तो इसको हम यूं ही जस्ट बना सकते हैं। ये इसका ऑप्शन कौन सा सही होगा, ए, ऑप्शन ए एट होगा, ओके। और अगर आप बनाकर देखना चाहते हैं तो फोर्थ प्रोपोर्शनल को एक्स मानकर बना लेंगे, ओके। इसके बाद आते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू पर। The third proportional of eight and twelve is, आठ और बारह का थर्ड प्रोपोर्शनल या तृतीय समानुपाती कितना होगा। चलिए इसको हम लोग यूं ही बना लेते हैं, एक्स मानकर बना लेते हैं। थर्ड प्रोपोर्शनल अगर हम एक्स मानकर बना लेंगे तो दो नंबर क्या क्या है, आठ है और बारह है, ठीक है। थर्ड प्रोपोर्शनल को चलिए हम एक्स मान लेते हैं तो कितना होगा, eight is to twelve equal to twelve is to X, ये होता है, है ना। थर्ड प्रोपोर्शनल जब हम एक्स मानते हैं तो ये जो सेकंड वाला है इसको दो मरतबा लिखा जाता है। अब यहाँ से आप डायरेक्ट बना सकते हैं कि आठ से एक्स को इंटू करेंगे एट एक्स हो जाएगा, इक्वल टू बारह से बारह इंटू होगा तो कितना हो जाएगा? बारह से बारह इंटू करेंगे एक सौ चवालीस हो जाएगा, ओके। और यहाँ से एक्स इक्वल टू कितना निकाल लेंगे? एक सौ चवालीस बटा ये आठ नीचे आ जाएगा, आठ से काट दें इसको, आठ एक आठ, चौदह है, छः बचेगा चौंसठ, आठ ही आठ ही चौंसठ, कितना आ गया? एटीन आ गया, ठीक है ना। तो ये हो गया थर्ड प्रोपोर्शनल। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? एटीन, यानी इसमें जो ऑप्शन सही होगा वो होगा सी, ओके। इसके बाद है third question number three, the mean proportional of sixteen and twenty five is, सोलह और पच्चीस का मीन प्रोपोर्शनल या मध्य समानुपाती कितना होगा? तो मध्य समानुपाती अगर हम इसको एक्स मानते हैं तो हम बना सकते हैं सोलह is to x equal to x is to twenty five, उस तरह से भी बना सकते हैं। और मैंने एक शॉर्ट तरीका भी बताया था आपको, क्या करना होता है कि ये जो दो नंबर है जिसका हमें मीन प्रोपोर्शनल निकालना है, इन दोनों को इंटू करेंगे और उसका रूट कर देंगे या वर्गमूल कर देंगे तो हमें मीन प्रोपोर्शनल मिल जाए मिल जाएगा, ओके। तो कितना होगा देखें, तीसरा वाला है सोलह है और पच्चीस है, ठीक है। तो इसका मीन प्रोपोर्शनल हो जाएगा, मीन प्रोपोर्शनल इक्वल टू हो जाएगा, इंटू करेंगे सोलह इंटू पच्चीस को और इसका रूट कर देंगे, बस ये आंसर आ जाएगा। तो सोलह का रूट कितना होता है चार और पच्चीस का रूट कितना होता है पाँच, चार पच्चीस बीस, तो मीन प्रोपोर्शनल कितना होगा ट्वेंटी होगा। तो ट्वेंटी होगा यानी कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा? ट्वेंटी, यानी यहाँ भी ऑप्शन सी ये करेक्ट होगा, ओके। इसके बाद है question number four, a is a positive number, a एक पॉजिटिव नंबर है, and if a is to twenty seven by sixty four equal a three by four is to a, then the value of a is. तो यहाँ से ए का वैल्यू निकालना है, ये भी बिल्कुल ईजी है, जिस तरह अभी हमने बनाया उसी तरह बनाएंगे। ए इंटू हो जाएगा और ये दोनों आपस में इंटू हो जाएगा। तो ये क्वेश्चन दिया हुआ है तो हम क्या करेंगे, पहला वाला इंटू चौथा वाला फोर्थ वाला, ए और ए इंटू हो जाएगा, ए स्क्वायर हो गया, इक्वल टू ये दोनों आपस में इंटू हो जाएगा सेकेंड और थर्ड, तो ये हो जाएगा twenty seven by sixty four into three by four, okay. अब यहाँ से हम ए का वैल्यू निकाल लेंगे तो ए इक्वल टू कितना होगा, चाहे तो आप इसको इंटू करके रख लीजिए या ऐसे ही छोड़ दें, तो चलिए इंटू कर लेंगे, कितना हो जाएगा ये, ये हो जाएगा सत्ताईस से इक्यासी हो जाएगा और ये हो जाएगा चौंसठ को चार से इंटू करें, चार चौके सोलह, छः मेरा एक, चार चौके चौबीस, एक पच्चीस, दो सौ छप्पन, ओके। ये ए स्क्वायर हो गया। अब यहाँ से ए का वैल्यू निकाल लेंगे, ए इक्वल टू जाएगा ये root over eighty one by twenty two hundred fifty six, क्योंकि स्क्वायर हटाने से राइट साइड में रूट चढ़ जाता है। अब इस ये देखिए कितना आ रहा है, इक्यासी का रूट कितना हो जाएगा नाइन, नौ नौ इक्यासी होता है, और दो सौ छप्पन का रूट कितना होगा सोलह होगा, है ना, क्योंकि सोलह से सोलह को इंटू करेंगे तो दो सौ छप्पन होगा। तो ए का वैल्यू कितना आ गया नौ बटा सोलह, ये आंसर होगा।
तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा इसमें? नौ बटा सोलह है तो आ, ये हो जाएगा ऑप्शन सी करेक्ट होगा ना, नौ बटा सोलह। ओके, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव है, if two A equal to three B equal to four C, ये तीनों अगर आपस में इक्वल है, बराबर है, then A is to B is to C कितना होगा, ये वैल्यू हमें मालूम करना है, ठीक है। कई स्टूडेंट इसमें गलती कर जाएंगे, सोचेंगे two is to three is to four इस तरह हो जाएगा, ऐसा नहीं है। क्या आंसर होगा हम देखते हैं। तो ये गिवन है और हमें निकालना है A is to B is to C, तो इसके लिए हमें पहले क्या करना होगा, हमें ए बी सी अलग निकालना होगा। इसके लिए हमें इसको के मान लेंगे, इसको के से, ठीक है। अब यहाँ से हमें ए बी और सी का वैल्यू हम निकालेंगे, तो यहाँ से क्या हो जाएगा, टू ए इक्वल टू के हो जाएगा, टू ए इक्वल टू के होगा क्योंकि ये चारों आपस में इक्वल है। यहाँ से ए इक्वल टू कितना होगा, के, ये दो इंटू इधर आ जाएगा तो के के नीचे आ जाएगा, के बाई टू, ये हो गया ए का वैल्यू। इसी तरह three B equal to K होगा, या कॉमा लिख लीजिए, थ्री बी इक्वल टू के होगा, यहाँ से बी इक्वल टू कितना होगा, के बाई ये थ्री नीचे आ जाएगा, ठीक है। इसके बाद फोर सी इक्वल टू ये भी के होगा, फोर सी इक्वल टू के, यहाँ से सी इक्वल टू कितना आ जाएगा, के बाई ये फोर नीचे आ जाएगा, ठीक है। ये सभी इसका वैल्यू हो गया, और लिख लेते हैं, ठीक है। ए बी और सी का वैल्यू आ गया, इसलिए A is to B is to C ये कितना होगा, ए मतलब कितना, K by two, K by two is to, is to, फिर बी मतलब कितना, बी मतलब के बाई थ्री, फिर इस टू है, फिर इस टू सी मतलब के बाई फोर, ये होगा, ठीक है। लेकिन A is to B is to C ये हो गया, K by two is to K by three is to K by four, ये सभी आपस में बटा में है, फ्रैक्शन में है, तो इसको पहले तो हमें के को हटाना पड़ेगा। देखिए यहाँ पे सब में ऊपर में के है तो ये के कैंसिल हो जाएगा सबसे, ये हो जाएगा के कट जाएगा तो ये हो जाएगा one by two is to, ये हो जाएगा one by three is to, ये हो जाएगा वन बाई फोर, सबसे के कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, बटा को हटाने के लिए हम करेंगे दो तीन चार का हम एलसीएम लेंगे, दो तीन चार का एलसीएम लेकर आप देखिएगा बारह होगा, तो जो एलसीएम होगा उस एलसीएम से एलसीएम से हम सभी को इंटू कर देंगे, वन बाई टू को भी, वन बाई थ्री को भी और वन बाई फोर को भी। ऐसा करने से क्या होगा, ये बटा वाला हट जाएगा। तो वन बाई टू है, इसको इंटू करेंगे हम कितना से, बारह से, जो इन लोग का एलसीएम है, इस टू वन बाई थ्री है, इसको भी बारह से इंटू करेंगे, और वन बाई फोर है, इसको भी हम बारह से इंटू करेंगे। ऐसा हम कर सकते हैं, क्यों, क्योंकि हमने सभी में बारह इंटू किया है तो बारह सबसे कटेगा तो यही वाला आएगा फिर से, इसलिए हम कुछ अगर इंटू करना है तो सभी में इंटू करना पड़ेगा। तो हमने सब में बारह इंटू किया जो इन सब का एलसीएम है। तो अब ऐसा करने से क्या हुआ, ये हो जाएगा दो से बारह कट जाएगा, दो छक बारह, तीन से बारह कटेगा तीन चौके बारह, और चार से बारह कटेगा चार तिया बारह, तो कितना आ गया छः इंटू एक यानी छः हो गया, छः इस टू चार एकम चार हो गया, इस टू तीन एकम तीन हो गया, छः इस टू चार इस टू तीन।
ठीक है ना। अब ये तीनों कोई एक पहाड़ा से एक टेबल से नहीं कटेगा, तो यहीं तक हमारा आंसर हो गया, ठीक है। अब ये आंसर तो है, यानी कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा, six is to four is to three वाला। तो six is to four is to three कौन सा है, यहाँ देखिए डी में six is to four is to three, ये करेक्ट होगा। ओके, तो M.C.Q समझ में आ गया होगा सभी, और ये बहुत इंपॉर्टेंट भी है क्योंकि M.C.Q आमतौर पर एग्जाम में रहता ही है। इसके बाद है True/False, बी में True/False है, सही और गलत कौन सा। तो पहला दिया हुआ है compound ratio of A B is to C square, ये पहला रेशियो या अनुपात, comma B C is to A square, ये दूसरा रेशियो या अनुपात है, and C A is to B square, ये तीसरा रेशियो या अनुपात है। इन तीनों अनुपात का, इन तीनों अनुपात का हमें कंपाउंड रेशियो कहा जा रहा है। Compound ratio is one is to one, इन सब का कंपाउंड रेशियो या मिश्र अनुपात वन is to one होगा। ये सही है या गलत है? तो इन तीनों का हम पहले कंपाउंड रेशियो निकाल कर देख लेते हैं क्या होगा। तो देखिए ये तीनों रेशियो हैं, इनका कंपाउंड रेशियो शॉर्ट में लिख लेते हैं, सी आर कंपाउंड रेशियो कितना होगा, इसका पहला वाला ए बी इंटू इसका पहला वाला बी सी इंटू इसका पहला वाला सी ए, ये तीनों इंटू हुआ, इस टू भी लिखेंगे, इसका अब दूसरा वाला सी स्क्वायर इंटू इसका दूसरा वाला ए स्क्वायर इंटू इसका दूसरा वाला बी स्क्वायर, ये सब इंटू होगा, ये बीच में रेशियो हो जाएगा, ठीक है। तो अब देखिए ये कितना हो जा रहा है, अगर आप डायरेक्ट यहाँ दोनों तरफ रेशियो के दोनों तरफ अगर काटना चाहते तो एक ही बार काट लेते हैं। चले यहाँ देखिए ये ए और यहाँ का ए कट जाएगा, ए स्क्वायर तो एक ए कट जाएगा, ठीक है, दोनों तरफ से एक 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 कैंसिल हो जाएगा, यहाँ एक ए बचा। अब ये एक ए और यहाँ इस टू के इस तरफ देखिए यहाँ पर एक ए है, ये दोनों भी आपस में कैंसिल हो जाएगा, हो गया कैंसिल। इसके बाद बी को देखिए, यहाँ बी स्क्वायर है, यहाँ पर बी है, तो यहाँ से एक बी कटेगा, यहाँ पे एक बी बचेगा, सिर्फ ओनली बी, तो ये पावर काट देंगे, ठीक है। दोनों तरफ से एक एक बी कैंसिल हो गया, यहाँ एक बी बच गया, अब यहाँ एक बी बचा, इस टू इस तरफ देखिए यहाँ एक बी है, तो ये भी कैंसिल हो जाएगा। उसके बाद सी में देखिए यहाँ पे सी और यहाँ पे सी स्क्वायर है, तो यहाँ पे एक सी कट जाएगा, यहाँ भी एक सी कटेगा, यानी यहाँ पे सी बचेगा, ठीक है। पावर को काट देंगे तो सिर्फ सी रहा, दोनों तरफ से एक एक सी कैंसिल हो गया, और अब ये एक सी और यहाँ पर इस टू के इस तरफ एक सी, ये भी आपस में कैंसिल हो गया। तो क्या हो गया, सभी आपस में दोनों तरफ से कैंसिल हुआ, तो यहाँ पे वन और यहाँ भी हो जाएगा one, one is to one. मतलब ये कि जो उसका कंपाउंड रेशियो है इन तीनों का वो है वन इज टू वन, और ये क्वेश्चन में भी दिया गया था कि इन तीनों का compound ratio one is to one है, यानी जो स्टेटमेंट है, बयान है, वो ट्रू है, सही है। ओके, तो ये सही है।
पहला वाला ये ट्रू है, ओके। इसके बाद दूसरा है x cube y comma x square y square and x y cube are continued proportional. ये तीनों जो है टर्म या पद जो है ये कंटिन्यूड प्रोपोर्शनल है, क्रमिक समानुपात है। ये हमें चेक करना है कि ये है या नहीं है। तो कंटिन्यूड प्रोपोर्शन चेक करने का आसान तरीका क्या है कि ये पहला वाला और ये तीसरा वाला, इन दोनों को हम इंटू करेंगे और करके देखेंगे कि बीच वाले के होल स्क्वायर के साथ बराबर है या नहीं। एक तरीका ये है। दूसरा जो सिंपल तरीका वो ये है, कंटिन्यूड प्रोपोर्शन मैंने बताया था कि पहले और दूसरे नंबर का हम आपस में रेशियो निकालेंगे कितना हो रहा है, फिर दूसरे और तीसरे नंबर का आपस में रेशियो निकालेंगे वो देखेंगे कितना हो रहा है। अगर वो बराबर है तब हम कहेंगे ये ये सभी आपस में कंटिन्यूड प्रोपोर्शनल है। तो दोनों तरीका से मैं इसको बना करके दिखा दे रहा हूँ, ओके। तो स्टूडेंट मैंने पहला तरीका भी क्या बताया, पहले नंबर को और तीसरे नंबर को इंटू करेंगे, ठीक है, x cube y into x y cube, इसको इंटू करके देखिए कितना होता है। ये एक्स क्यूब और ये एक्स इंटू हो जाएगा तो एक्स का पावर कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पावर तीन है, यहाँ पावर वन है, ओके। तीन और एक जुड़ जाएगा, पावर आपस में जुड़ जाता है, तीन और एक चार हो गया। यहाँ वाई है और यहाँ वाई क्यूब है, दोनों वाई है, तो ये भी आपस में इंटू होगा तो कितना हो जाएगा, वाई का पावर फोर हो जाएगा, ओके। तीन और एक चार। तो पहला और तीसरा को इंटू करके कितना आया, x to the power four y to the power four. अब ये जो बीच वाला है सेकंड वाला, इसका होल स्क्वायर करेंगे और देखेंगे कि बराबर होता है कि नहीं, एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर पूरा का होल स्क्वायर करेंगे, ठीक है। एंड ये कितना होगा, देखिए इसका होल स्क्वायर है तो क्या होता है, मतलब एक्स स्क्वायर का होल स्क्वायर होगा पहले, पावर का पावर है, ये पावर उसके बाहर में फिर पावर, तो ये दोनों आपस में इंटू हो जाएगा, यानी एक्स का पावर दो दूना चार हो जाएगा। वाई में भी उसी तरह से हो जा, हो जाएगा, y to the power four हो जाएगा। तो देखिए इसका जब होल स्क्वायर हमने किया, ये भी कितना आ गया, x to the power four y to the power four, इसके साथ बिल्कुल इक्वल हो गया। तो जब ऐसा होता है, मतलब पहले नंबर और तीसरे नंबर को इंटू करके जितना होगा, बीच वाले को होल स्क्वायर करने से अगर उतना होगा, होल स्क्वायर ही करना हमेशा, ओके। अगर सेम सेम हो गया तब हम कहेंगे कि हाँ ये तीनों जो है कंटिन्यूड प्रोपोर्शन में है, ठीक है। तो ये कंटिन्यूड प्रोपोर्शन में, कंटिन्यूड प्रोपोर्शन में है, ओके। ये एक पहला तरीका हो गया। ये हमने क्यों ऐसा किया, हमने पढ़ा था कि कंटिन्यूड प्रोपोर्शन में अगर तीन नंबर है तो क्या होता है, ए इज़ टू बी बराबर होता है बी इज़ टू सी होता है। और यहीं से हम लोग क्या कर सकते हैं, बी बी इंटू हो जाएगा, बी स्क्वायर हो जाएगा, और ये ए और सी इंटू हो जाएगा तो ए सी होगा।
ये उसका तरीका है, यानी बीच वाला जो है बी उसका होल स्क्वायर बराबर होगा पहला वाला इंटू तीसरा वाला ए सी। वही चीज़ को हमने यहाँ पे अप्लाई किया। अब इसका दूसरा तरीका देखिए, दूसरा तरीका में जो सिंपल तरीका है वो क्या है, पहले और दूसरे नंबर का रेशियो लेंगे, ठीक है, सेकेंड मेथड, पहले दूसरे नंबर का रेशियो ले कितना होगा, x cube y is to x square y square. ये कितना आ रहा है दोनों तरफ से काट के देखें, यहाँ से एक्स स्क्वायर है, यहाँ एक्स क्यूब है, ये दोनों कट जाएगा, कैंसिल होगा, तो एक यहाँ पर एक एक्स बच जाएगा, ये कटा पूरा, यहाँ एक एक्स बचेगा, ठीक है, पावर वन होगा। यहाँ वाई है, यहाँ वाई स्क्वायर है, दोनों तरफ से एक एक वाई कैंसिल होगा, तो यहाँ पे सिर्फ वाई बचेगा। तो क्या आ गया, यहाँ पे एक्स बचा इस टू यहाँ पे वाई बचा, एक्स इस टू वाई आया। अब दूसरे नंबर और तीसरे नंबर का रेशियो निकाल कर दिखाएंगे हम कितना होगा, x square y square is to x y cube. तो कितना हो रहा है देखिए, यहाँ पे एक्स स्क्वायर है, यहाँ एक्स है, एक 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 एक्स कैंसिल हो जाएगा, यहाँ से कटा, यहाँ पे एक एक्स रहा सिर्फ, यहाँ वाई स्क्वायर है, यहाँ वाई क्यूब है, दोनों तरफ से y square y square cancel हो जाएगा, ये पूरा कट जाएगा, यहाँ एक एक सिर्फ ओनली वन वाई बचेगा। तो यहाँ देखिए, यहाँ एक्स बचा इस टू यहाँ पे वाई बचा सिर्फ। देखिए पहले और दूसरे नंबर का रेशियो कितना हुआ, एक्स इज टू वाई, दूसरे और तीसरे का रेशियो कितना हुआ, एक्स इज टू वाई, दोनों सेम आ गया। तो ये सिंपल तरीका है, जब सेम आ जाएगा यानी हम कह सकेंगे ये दोनों, ये तीनों नंबर कंटिन्यूअस प्रोपोर्शन में है, मतलब पहले दूसरे का रेशियो जितना आएगा दूसरे और तीसरे का रेशियो भी उतना आएगा। तो ये भी तरीका आप यूज़ कर सकते हैं, ओके। तो मतलब ये कि ये तीनों कंटिन्यूअस प्रोपोर्शन में है तो ये भी ट्रू होगा, ओके। इसके बाद आते हैं फिल इन द ब्लैंक्स पर। फिल इन द ब्लैंक्स क्या है पहला, if the product of three positive consecutive numbers is 64। तीन लगातार, कंजिक्यूटिव मतलब होता है लगातार, तीन लगातार नंबरों का प्रोडक्ट यानी उनका मल्टीप्लाई या गुण या जरब अगर वो चौंसठ है, then their mean proportional is, तो उनका मीन प्रोपोर्शनल या मध्य समानुपाती कितना होगा। तो तीन नंबर है तो तीन नंबर को हम मान लेंगे लगातार, तीन नंबर को ए बी और सी मान लेंगे। तो स्टूडेंट हम तीन नंबर क्या क्या मान लेंगे, ए बी और सी मान लिए, ठीक है। तो इन तीनों का इंटू कितना होगा, ए बी सी, इन तीनों का इंटू करने से ये क्वेश्चन में दिया हुआ सिक्सटी फोर होगा, ओके। और हमें कहा इसका मीन प्रोपोर्शनल निकालने के लिए, तो मीन प्रोपोर्शनल कौन सा होगा, ये बीच वाला नंबर होगा बी, ठीक है ना, यानी तो बी निकालना है। तो मीन प्रोपोर्शनल अगर होता है यानी ये कंटिन्यूड प्रोपोर्शन में अगर है तो हमें पता है कि बी स्क्वायर इक्वल टू कितना होता है, ए सी होता है, okay. B square equal to होता है ए सी, जिसे अभी अभी हमने करके दिखाया था मीन प्रोपोर्शनल होने से। तो B square equal to A C है, तो अब हम क्या करेंगे, दोनों तरफ हम बी से इंटू कर देंगे, ओके। इधर बी स्क्वायर है, इधर भी बी से इंटू करेंगे हम, और यहाँ ए सी है, इसको भी हम बी से इंटू कर देंगे। ये हम कर सकते हैं, दोनों तरफ बी से इंटू कर दिया हमने।
और अब ये कितना होगा? बी स्क्वायर इंटू बी कितना हो गया? बी क्यूब हो गया। इक्वल टू यहाँ पे ए सी और बी इंटू होगा तो क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा ए पहले, उसके बाद बी लिखेंगे बी इंटू सी। अब देखिए कितना हो जाएगा, B cube equal to A B C मतलब क्या? ए बी सी मतलब चौंसठ, सिक्सटी फोर, यहाँ सिक्सटी फोर लिख लेंगे। और अब बी इक्वल टू कितना हो गया? ये इसका होल क्यूब है तो इसको होल क्यूब ही रहने दे। चौंसठ कितना का होल क्यूब होता है? इसको होल क्यूब बनाएंगे, चौंसठ होता है चार का होल क्यूब, ठीक है। तो अब देखिए इधर भी हमने होल क्यूब बना लिया, इधर भी होल क्यूब है, दोनों तरफ आप मैच करें। मैच करने से क्या है, होल क्यूब अगर दोनों तरफ से हटाएंगे तो बी इक्वल टू कितना हो जाएगा? फोर। ओके, यानी जो उनका मीन प्रोपोर्शनल है बी वो कितना है? फोर है, तो ये बी फोर आंसर होगा। ओके, तो खाली जगह में हम फोर पुट करेंगे। ओके, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा? फोर हो जाएगा। इसके बाद question number two, if A is to two equal to B is to five equal to C is to eight है, ये तीनों अगर है यदि, then fifty percent of A equal to twenty percent of B equal to कितना परसेंट ऑफ सी होगा। तो इसको हम के मेथड से बनाएंगे, किस तरह से देखें। तो स्टूडेंट हम इसको पहले बटा में कर लेते हैं। ए इज टू टू है मतलब ए बटा टू होगा, equal to B is to five है मतलब बी बटा फाइव होगा, equal to C is to eight है मतलब सी बटा एट होगा। इसको हम लोग के मान लेंगे, के से। तो के मान लेने से क्या होगा, ए बी और सी का अलग अलग वैल्यू आ जाएगा। ए इक्वल टू कितना होगा, इसलिए ए इक्वल टू कितना होगा, ए के नीचे टू है, टू के से इंटू हो जाएगा, टू के हो जाएगा। उसके बाद बी मतलब कितना हो जाएगा, बी के नीचे फाइव है, फाइव के से इंटू हो जाएगा, फाइव के होगा। और सी इक्वल टू कितना होगा, एट के हो जाएगा। ओके, ये ए बी सी का अलग अलग वैल्यू आ गया, ठीक है। अब हम लोग निकालेंगे फिफ्टी परसेंट ऑफ ए मतलब कितना, ठीक है, इसलिए फिफ्टी परसेंट ऑफ ए, तो फिफ्टी परसेंट ऑफ मतलब कितना हो जाएगा, फिफ्टी परसेंट ऑफ ए मतलब फिफ्टी परसेंट क्या होता है, मतलब फिफ्टी बाई हंड्रेड होगा, क्योंकि परसेंट मतलब क्या होता है, नीचे बटा एक सौ होता है, ऑफ माने इंटू हो जाएगा। और ए मतलब कितना होगा, ए के जगह में हम लिखेंगे उसका वैल्यू टू के, फिफ्टी परसेंट ऑफ ए मतलब फिफ्टी परसेंट ऑफ टू के, ठीक है। ये कितना होगा देखें, ये पचास से नीचे एक सौ कट जाएगा, पचास से कम पचास, पचास दूना सौ, दो हो गया, दो दो यहाँ कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। तो कितना आ गया, के इंटू वन मतलब के, तो फिफ्टी परसेंट ऑफ ए मतलब कितना होगा, के, यानी ये जो वैल्यू है ये के हो गया। ओके, उसके बाद ट्वेंटी परसेंट ऑफ बी है, ट्वेंटी परसेंट ऑफ बी निकालेंगे हम, Twenty percent of B तो ट्वेंटी परसेंट मतलब क्या होगा? ट्वेंटी बटा हंड्रेड होगा इंटू बी मतलब कितना हो जाएगा? फाइव के फाइव के। तो यहाँ से भी देखिए बीस से एक सौ कटेगा, बीस पच्चीस एक सौ, पाँच बार में कट जाएगा। और पाँच पाँच यहाँ भी कैंसिल हो गया तो कितना आ गया? के आ गया ओनली। तो ट्वेंटी परसेंट ऑफ़ बी मतलब ये भी कितना हो गया? के हो गया। इसका मतलब भी हो गया के। यानी यहाँ से हमको समझ में आ रहा है कि ये भी के है इक्वल टू ये भी के है तो इसे ये तीसरा वाला भी के ही होगा, है ना? तभी ना तीनों इक्वल होगा, इक्वल है बीच में। ये के आ गया, इसका वैल्यू भी के आ गया, मतलब ये जो भी होगा ये परसेंट सी का वो भी के होगा। तो यहाँ कितना परसेंट होना चाहिए? तो हम क्या करेंगे, मान लेते हैं x percent of C equal to ये भी कितना होगा तब के होगा, ठीक है। तो यहाँ हम क्या लिखेंगे, let x percent of C equal to ये हो जाएगा के, क्योंकि यहाँ के होना ही होगा तभी ना बराबर होगा। तो अब हमें पता करना है कि एक्स परसेंट यहाँ हमने मान लिया तो एक्स का वैल्यू हमें निकालना है। तो एक्स परसेंट ऑफ सी मतलब क्या, एक्स मतलब एक्स परसेंट मतलब एक्स बटा एक्स हो जाएगा, इंटू ऑफ माने इंटू सी मतलब कितना होगा एट के, एट के इक्वल टू कितना होगा के। अब यहाँ से हमें एक्स का वैल्यू निकालना है और देखिए ये कितना होगा, दोनों तरफ से के के कैंसिल हो जाएगा क्योंकि यहाँ इंटू है, यहाँ वन हो जाएगा और ये एक्स एट इंटू एक्स हो जाएगा एट एक्स बटा नीचे हंड्रेड हो जाएगा इक्वल टू यहाँ पे हो जाएगा वन। यहाँ से हम एक्स का वैल्यू निकाल लेंगे और ये हंड्रेड वन से इंटू हो जाएगा और इस तरफ हो जाएगा एट एक्स, ये क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा, hundred one into one hundred और एक्स इक्वल टू कितना होगा हंड्रेड बाई एट नीचे आ जाएगा। इसको काटे कितना होगा, चलिए चार चार से काट लेते हैं, चार दूना आठ, चार पच्चीस बीस और चार दूना आठ, पच्चीस बटा दो आ गया। तो एक्स इक्वल टू कितना आ गया पच्चीस बटा दो परसेंट, पच्चीस बटा दो परसेंट इसको डिवाइड करके देख लीजिए कितना होगा। तो दो से पच्चीस को डिवाइड करेंगे साढ़े बारह होगा, बारह सही एक बटा दो परसेंट। ओके, तो ये आंसर होगा बारह सही एक बटा दो परसेंट। तो वहाँ पे हम क्या लिखेंगे, बारह सही एक बटा दो परसेंट लिखेंगे यहाँ पे, बारह सही एक बटा दो परसेंट। समझ में आया होगा। अब तीसरा क्वेश्चन क्या है, if mean proportional of x minus two and x minus three is x then the value of x is कितना होगा। तो कहा गया कि x minus two और x minus three का मीन प्रोपोर्शनल या मध्य समानुपाती वो x है, तो इसका क्या मतलब हो रहा है, यानी अगर इन दोनों का मीन प्रोपोर्शनल एक्स है तो एक्स स्क्वायर इक्वल टू होगा इन दोनों का इंटू करने से उसके साथ बराबर होगा। ठीक है, जैसा ए बी और सी होता है और उसका मीन प्रोपोर्शनल अगर बी है, ए बी से अगर कंटिन्यू प्रोपोर्शनल है तो उसका मीन प्रोपोर्शनल बी है, तो बी स्क्वायर इक्वल टू क्या होता है, ए सी होता है। ठीक उसी तरह से इनका अगर मीन प्रोपोर्शनल एक्स है तो एक्स स्क्वायर इक्वल टू होगा ए, ये ए हो जाएगा और ये सी हो जाएगा, ये पहला और ये तीसरा हो जाएगा। इन दोनों को इंटू करने से एक्स स्क्वायर के साथ बराबर होगा, वहाँ से हम एक्स का वैल्यू निकाल लेंगे। तो देखिए student, mean proportional of x minus two and x minus three x है तो एक्स स्क्वायर इक्वल टू हो जाएगा, क्योंकि x mean proportional, x square equal to होगा ये इन दोनों को इंटू करने से इसके साथ इक्वल होगा। यहाँ से एक्स का वैल्यू निकालेंगे और एक्स स्क्वायर इक्वल टू क्या होगा, इन दोनों को इंटू करें, पहले एक्स एक्स से इंटू होगा एक्स स्क्वायर होगा, फिर एक्स माइनस थ्री से इंटू होगा तो माइनस थ्री एक्स होगा, फिर माइनस टू एक्स से इंटू होगा तो माइनस टू एक्स होगा, फिर माइनस टू माइनस थ्री से इंटू होगा तो माइनस माइनस प्लस दो तिया छः होगा। और अब दोनों तरफ देखिए एक्स स्क्वायर यहाँ भी है, यहाँ भी एक्स स्क्वायर, दोनों में प्लस है, तो इक्वल टू के इधर और इधर सेम सेम रहने से कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पे ज़ीरो हो गया, इक्वल टू यहाँ पे माइनस थ्री एक्स और माइनस टू एक्स रहा, दोनों एक्स वाला है, दोनों में माइनस है तो ऐड हो जाएगा, सेम साइन होने से ऐड होता है, तीन और दो पाँच, फाइव एक्स होगा लेकिन माइनस साइन ही रहेगा, ओके, फिर प्लस सिक्स, और इसको इस तरफ लेकर आ जाए माइनस फाइव एक्स है, इसको लेफ्ट साइड में लेके आएंगे तो प्लस हो जाएगा, फाइव एक्स प्लस हो जाएगा, और इस तरह प्लस सिक्स रहा, प्लस लिखने की ज़रूरत नहीं है। और एक्स इक्वल टू कितना होगा, छः बटा ये पाँच नीचे आ जाएगा, छः बटा पाँच ये आंसर होगा। ओके, तो एक्स इक्वल टू होगा छः बटा पाँच, तो इसको फिल इन द ब्लैंक्स में लिखेंगे हम, यहाँ पे हो जाएगा छः बटा पाँच। तो यहाँ तक हमारा M.C.Q और True/False और fill in the blanks complete हुआ, और इसके बाद अब हम शॉर्ट क्वेश्चंस को बनाएंगे नेक्स्ट वीडियो में। ओके।